आपका कंपोजिशन इतना मेलोडियस था ना और मुझे बहुत मज़ा आया गाना मुझे बहुत पसंद आया।
I think Udit ji के बारे में मुझे ऐसा लगता है कि अगर खुदा एक um, मासूम इश्क में पागल आशिक होता नौजवान तो उसकी उनकी शायद वही आवाज़ होती जो उदित जी की है। और um, बहुत ही प्यार से उन्होंने ये गाना गाया है। बहुत ही बहुत सारे गाने बहुत प्यार से गाए हैं। पूरी दुनिया उनकी फ़ैन है और मैं कोई एक्सेप्शन नहीं हूँ। उनकी आवाज़ जो पॉजिटिविटी लाती है उसका कोई जवाब ही नहीं है। और इस तरीके के गाने में जब उदित जी की आवाज़ आ जाए तो गाने को चार चाँद लग जाते हैं और यही हुआ है इस गाने में भी। जब हमने गाना रिकॉर्ड किया था तो उदित जी की तबीयत बहुत ठीक नहीं थी और मेरे लिए भी मुश्किल हो रहा था कि मैं और वेट कर पाऊँ, लेकिन वो आए और उन्होंने गाना सीखा मेरे साथ जो गाने की धुन है और मूड है, एक्सप्रेशन है और फिर माइक पे गए गाने के लिए और मुझे लग रहा था कि शायद से गाना इतने अच्छे से रिकॉर्ड ना हो पाए, लेकिन जैसे जैसे वो गाते गए रिहर्स करके उनकी आवाज़ खुलती चली गई और बहुत ही बढ़िया तरीके से गाया। इनफैक्ट उन्होंने खुद ही रीटेक पे रीटेक लेना ये वाला काम किया और मैंने एक स्टेज पे बोला कि उदित जी आपकी जो गला है उस पर ज़्यादा ज़ोर मत डालिए और मैं चाहता हूँ आपके गले पे ज़ोर ना पड़े। तो उन्होंने कहा ये गला किस काम का अगर मैं गा ना पाऊँ तो। तो ये एक जो ट्रू आर्टिस्ट है, जेन्युइन आर्टिस्ट है, उनकी निशानी होती है।
सब ऊपर वाला करता है अगर आपका नियत अच्छा है और आप काम में खो जाते हो तो। वैसे आज मेरा आज मेरी हालत ठीक नहीं थी ठीक मतलब सर्दी जुकाम का था तो उससे तो क्या होता प्रॉब्लम?
वो अभी भी बात करने पता चल रहा है।
उससे ये पता चलता है कि सांस तो हाफ़ हो जाते हैं और थोड़े से लेकिन भगवान की क्या लीला होगी ऊपर वाले को? ऊपर वाले की शुक्रिया अदा करना चाहिए कि क्या बात बन गई हमारे रिकॉर्डिस्ट आमिर जी।
और बहुत अच्छे से गाया। इनफैक्ट एक हिस्सा था गाने का जिसमें मैं चाहता था कि वो अ, मैंने मेरे मन में एक स्टाइल था कि ये उसको थोड़े हस्की तरीके से गाएँ, लेकिन मैंने उनको बोला नहीं क्योंकि मैं चाहता था कि वो अपने तरीके से गाएँ। लेकिन फाइनली जब गाना हमने पूरा ले लिया टेक, तो वो वापस उस पर आए और उन्होंने उसी तरीके से गाया जिस तरह से मैंने सोचा था और उन्होंने बताया नहीं था। तो ये भी एक आर्टिस्ट की एक एक्सपीरियंस्ड, एक जेन्युइन, एक बहुत ही बड़े आर्टिस्ट की निशानी। बहुत ही अच्छा लगा मुझे काम करके आपके साथ। So thank you Udit ji, love you. और बस आप ही का है जो है, ये गाना भी आप ही का है और हम भी आपके हैं।
जम जम जाएगा गाना कमाल हो जाएगा वेरी गुड।
All the best.